Nilanjan News में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल काशी में 850 करोड़ की सौगात दी। पीएम ने कल 21 परियोजनाओं का लोकार्पण किया, जिनमें वर्ल्ड लेवल के ट्रेड सुविधा सेंटर से लेकर गंगा नदी पर पुल और जल एंबुलेंस की सौगात भी शामिल है। बता दें कि सांसद चुने जाने के बाद Modi ग्यारहवीं बार काशी आए हैं। इस बार मौका नवरात्र का है, इसलिए शक्ति साधना के साथ साथ 21 परियोजनाओं की सौगात भी PM Modi काशी को दे रहे हैं। पीएम उस स्टेट फैसिलिटेशन को काशी की जनता को समर्पित कर रहे हैं, जिसकी नींव उन्होंने खुद 2014 में रखी थी। इस स्टेट फैसिलिटेशन सेंटर से काशी में बुनकर और उससे जुड़े 10 लाख लोगों को फायदा होगा। जिन 21 परियोजनाओं की सौगात PM Modi दे रहे हैं, उनमें बनारस चंदौली को जोड़ने के लिए गंगा पर बने सामने घाट और बलुआ घाट पुल, मालवीय एथिक्स सेंटर, दो बिजली उपकेंद्र और सारनाथ में बुद्ध थीम पार्क शामिल हैं। इसके अलावा पीएम काशी विश्वनाथ के दर्शनों के लिए आने वाले श्रद्धालुओं को भी तोहफा दे रहे हैं। PM Modi 2014 के लोकसभा चुनाव में काशी और वडोदरा दोनों जगह से चुनाव जीते थे। हालांकि उन्होंने वडोदरा सीट छोड़ दी थी, लेकिन आज उन्होंने दोनों शहरों को एक साथ जोड़ दिया है। उन्होंने वाराणसी से वडोदरा के बीच सीधी ट्रेन महामना एक्सप्रेस की सौगात दी है। Mahamana express made in India superfast express train है। ट्रेन के अंदर यात्रियों के लिए तमाम सुविधाएं दी गई हैं। ट्रेन में साफ सफाई का खास ध्यान रखा गया है। वाराणसी से वडोदरा के बीच की दूरी 1531 किलोमीटर है। ट्रेन वाराणसी से वडोदरा के बीच का सफर करीब 27 घंटे 30 मिनट में पूरा करेगी। महामना एक्सप्रेस ट्रेन हर शुक्रवार को वाराणसी से चलेगी, जबकि वडोदरा से हर बुधवार को महामना एक्सप्रेस चलेगी। अभी वाराणसी से अहमदाबाद के बीच साबरमती एक्सप्रेस ट्रेन चलती है। महामना एक्सप्रेस ट्रेन के अलावा PM Modi ने आज वाराणसी को जल एम्बुलेंस सर्विस और जल शव वाहन सेवा की भी सौगात दी। शहर में ट्रैफिक जाम की बड़ी समस्या है, जिसको देखते हुए गंभीर मरीजों को एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचाने के लिए गंगा नदी में जल एम्बुलेंस चलाई जाएगी। वहीं घाटों पर दाह संस्कार के लिए शवों को ले जाने के लिए जल शव वाहन सेवा चलेगी।